Hello friends, welcome back again in E notes. तो इस लेक्चर में हम देखेंगे working of four stroke engine. क्या होता है वर्किंग फोर stroke engine, हमारा कैसे काम करता है। तो इसमें भी दो टाइप का आता है, फोर stroke एसआई engine और फोर stroke सीआई engine. ठीक है, जैसे कि आपके सामने ये दो एनिमेटेड पिक दिख रहे होंगे, एक है पेट्रोल और एक है डीजल। डीजल है हमारा सीआई engine और पेट्रोल है हमारा एसआई engine. दोनों में लगभग प्रोसेस सब सेम होता है, अलग क्या होता है, सिर्फ एक चीज़ अलग होता है हमारा। क्या होता है वो, पेट्रोल में हम फ्यूल को बर्न कराने के लिए क्या यूज़ करते हैं, स्पार्क, स्पार्क प्लग यूज़ करते हैं, जो आपको यहाँ पे ये स्पार्क प्लग दिख रहा होगा। ठीक है, बट इन डीजल engine जानते हैं कि क्या होती है, वॉलेटिलिटी कम होती है, वो ऑटोमेटिक आप नॉर्मली कोई आप हीट प्रोवाइड कराओगे तो वो नहीं बर्न होता है। उसको बर्न कराने के लिए क्या करते हैं हम, यहाँ पे हम एयर को लेते हैं, पहले एयर को फुल्ली कंप्रेस करते हैं पीक वैल्यू पे, और फिर हम फ्यूल टैंक से, देखो ये फ्यूल इंजेक्टर है, फ्यूल इंजेक्ट करता है यहाँ पे। तो जो हमारा गर्म एयर होता है अंदर में, वो क्या करता है, फ्यूल को अपना एनर्जी ट्रांसफ़र करता है। तो फ्यूल मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं, फिर वो वेपोराइज होते हैं। वेपोराइज जैसे होते हैं तो टेम्परेचर के कारण, हाई टेम्परेचर के कारण, हाई प्रेशर के कारण वहाँ पे इग्नाइट होने लगता है। ठीक है, तो हमारा डीजल इंजन ऐसे काम करता है। दोनों में सिर्फ इतना ही डिफरेंस है। पेट्रोल इंजन में एयर फ्यूल मिक्सचर दोनों हम साथ में अंदर लेते हैं, बट डीजल इंजन में सिर्फ हम एयर लेते हैं, फ्यूल को लास्ट में हम इंजेक्ट करते हैं जब हमारा एयर फुल्ली प्रेशराइज हो जाता है तब। ठीक है, आगे देखो यहाँ पे सेम टू सेम वही सब लिखा हुआ है। फोर stroke एसआई engine, ठीक है, SI engine means petrol engine में पहला इंटेक स्ट्रोक होता है। ठीक है, the intake event is when the air fuel mixture is introduce to fill the combustion chamber. ठीक है, एयर फ्यूल हमारा कंबशन चैम्बर के अंदर आ गया। The intake event occurs when the piston moves from TDC to BDC. जब पिस्टन टीडीसी पे हमारा होगा तो फिर जब वो बीडीसी पे आएगा तो क्या होगा, हमारा बाहर का जो एटमॉस्फेयर है और जो हमारा पिस्टन इंजन के अंदर का एटमॉस्फेयर है, दोनों का एटमॉस्फेयर अलग होगा। ठीक है, आगे पढ़ लेते हैं। And intake valve is open, उस टाइम पे क्या होगा, हमारा इंटेक वाल्व ओपन होगा। जब हमारा पिस्टन टीडीसी से बीडीसी पे आएगा तो इंटेक वाल्व ओपन हो जाएगा। फिर क्या होगा, इंटेक वाल्व से हमारा एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर आ जाएगा। ठीक है, the movement of the piston towards BDC creates a low pressure in the cylinder. देखो यही है, ये लो प्रेशर के कारण बाहर का एटमॉस्फेरिक प्रेशर है और पिस्टन के अंदर लो प्रेशर हो जाएगा जब हमारा पिस्टन टीडीसी से बीडीसी पे आएगा, उसके कारण ही हमारा फ्यूल अंदर की ओर आता है। अदरवाइज क्यों अंदर की ओर आएगा हमारा फ्यूल? बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है इस पर कि हमारा फ्यूल अंदर की ओर ही क्यों आता है। रीज़न ये है कि पिस्टन के अंदर का प्रेशर बाहर के टेम्परेचर से कम होता है इसलिए, ठीक है। Ambient atmospheric pressure forces the air fuel mixture through the open intake valve into the cylinder to fill the low pressure area created by the piston movement. Okay, the cylinder continues to fill slightly past BDC as the air fuel mixture continues to flow by its own inertia while the piston begin to change direction. Means change direction की बात हो रहा है, जब तक पिस्टन एक डायरेक्शन में जा रहा है, मीन्स टीडीसी से बीडीसी तक जा रहा है, तब तक क्या होगा, लो प्रेशर एरिया क्रिएट होता जा रहा है, तब तक वो वाल्व ओपन रहेगा और तब तक वो एयर फ्यूल मिक्सचर को अंदर की ओर खींचता रहेगा, ठीक है। The intake valve remain open a few degree of crankshaft rotation after BDC depending on the engine design. जब बीडीसी पे हमारा पहुँच जाता है, फिर भी एक्चुअल की बात करते हैं, बीडीसी पे पहुँच जाता है, फिर भी थोड़ी देर के लिए हमारा पिस्ट-, हमारा, अ, वाल्व ओपन होता है depending on the engine design, ठीक है। The intake valve then closes and the air fuel mixture is sealed inside the cylinder. फिर थोड़ी जैसे बीडीसी से स्टार्ट होता है ऊपर की ओर जाने का दोबारा टीडीसी, तब हमारा क्या होता है, बंद हो जाता है वाल्व, इंटेक वाल्व, और फिर हमारा एयर फ्यूल मिक्सचर सिलेंडर के अंदर सील हो जाता है। तो ये था हमारा इंटेक स्ट्रोक। कंप्रेशन स्ट्रोक में क्या हो जाएगा, the compression is when the trapped air fuel mixture is compressed inside the cylinder. अब जो एयर हमारा अंदर ट्रैप हो गया है, पिस्टन क्या करेगा, उसको कंप्रेस करेगा अब, ठीक है। अब बीडीसी से टीडीसी पे जाएगा। The combustion chamber is sealed to from charge. The charge is the volume of compressed air fuel mixture trapped inside the combustion chamber ready for ignition. Compressing the air fuel mixture allow more energy to be released when the charge is ignited. Intake the exhaust valve must be closed to ensure that the cylinder is sealed to provide compression. ठीक है, होता क्या है, जब हमारा बीडीसी से डीडीसी पे जाएगा, दोबारा कंप्रेस करता है, जो, अ, सेम अमाउंट, एक सेम अमाउंट ऑफ हमारा एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर आ गया, अब उस वॉल्यूम तो कांस्टेंट हो जाएगा, फिर हमारा क्या होगा, सिर्फ प्रेशर चेंज होगा। प्रेशर चेंज होते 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 एक पीक प्रेशर जैसे पहुंचा, स्पार्क दिया, इग्नाइट हुआ। इसीलिए बोलते हैं कांस्टेंट वॉल्यूम पे एसआई engine में हीट क्यों ऐड होता है, यही रीज़न था, ठीक है। Ignition event, the ignition और the combustion event occurs when the charge is ignited, okay, and rapidly oxidized through the chemical reaction to release heat energy. अब क्या होगा, स्पार्क आपने दिया, स्पार्क देने के बाद कंबशन चैम्बर में आपका क्या होगा, बर्न होने लगे, इग्नाइट होने लगे, जितने फ्यूल है इग्नाइट होने लगेंगे, फ्यूल पार्टिकल्स जितने हैं सब इग्नाइट होने लगेंगे। वो एनर्जी कहाँ पे जाएगा, हमारे पिस्टन पे, क्योंकि और पार्ट कोई मूव तो होता नहीं है, सिर्फ पिस्टन मूव होता है, तो बाकी पूरे का पूरा एनर्जी हमारे पिस्टन पे लगता है। पूरे एनर्जी नहीं बोल सकते, कुछ एनर्जी तो लॉस हो जाता है हमारा, जो एनर्जी वहाँ एक्चुअली बचा होता है वो।
Combustion is rapid oxidizing chemical reaction in which a fuel chemically combines with oxygen in the atmosphere and releases energy in the form of heat. हमारा जो एयर फ्यूल मिक्सचर है ऑक्सीजन से कंबाइन होता है, आप स्पार्क देते हो हीट, क्योंकि ऑलरेडी एयर से हमारा फ्यूल टोटली सेम फेस में आ गया, होमोजेनस मिक्सचर बन जाता है, क्योंकि जानते हैं पेट्रोल की वॉल्टिलिटी तेज होती है, ठीक है। कोई भी चीज़ बर्न होने के लिए, इग्नाइट होने के लिए दोनों का फेस सेम होना चाहिए। पेट्रोल में क्या होता है, पेट्रोल का जब आप उसे प्रेस करते हो ना, कंप्रेस करते हो जब फ्यूल एयर मिक्सचर को, तो वो जो एयर तो हमारा ऑलरेडी गैस है, अब जो पेट्रोल हमारा लिक्विड टर्म है वो गैस टर्म में चेंज हो जाता है, क्योंकि वॉलेटाइल नेचर का जल्दी से वो गैस टर्म में चेंज होने लगता है। अब जो टर्म हमारा गैस में चेंज हुआ है वहीं बर्न होता है, बाकी जो नीचे उसके बाद वहाँ बर्निंग स्टार्ट हुआ, धीरे धीरे फैलते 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 पिस्टन के अब तक पूरा फैलते जाएगा, ठीक है। पावर स्ट्रोक क्या है, वही जो आपका फ्यूल बर्न हुआ और एनर्जी कहाँ पे लगा, पिस्टन पे, और पिस्टन क्या होगा फिर एक्सपेंशन होगा, टीडीसी से बीडीसी पे आएगा, तो उसको बोलते हैं हम लोग पावर स्ट्रोक, ठीक है। Exhaust stroke, the exhaust stroke occurs. अब यहाँ पे मैं एक चीज़ बताना चाहूँगा, ये पावर स्ट्रोक जब हो रहा होगा तब आपका दोनों पिस्टन, दोनों वाल्व क्लोज होगा पावर स्ट्रोक तक भी। कब एक बार वाल्व कब खुला था, स्टार्टिंग में खुला था जब सक्शन कर रहे थे हम लोग, एयर फ्यूल मिक्सचर को अंदर की ओर ले रहे थे। उसके बाद जब वो बंद हुआ तो पावर स्ट्रोक तक वो नहीं खोला, एक्सपेंशन तक नहीं खोलेगा वो, ठीक है। फिर जब बीडीसी से टीडीसी पे जाएगा एग्जॉस्ट स्ट्रोक में, तब हमारा एग्जॉस्ट वाल्व खुलेगा और पूरा जो अंदर का कचरा है उसको बाहर की ओर, फ्लू गैसेस जो है वो बाहर चला जाएगा, ठीक है। अब ये देखें थियोरेटिकल पीवी डायग्राम और एक्चुअल पीवी डायग्राम कैसे थियोरेटिकल दिखता है। ये हमारा थियोरेटिकल पीवी डायग्राम, ये एक्चुअल पीवी पीवी डायग्राम, ठीक है। अब ये देखो, ये सब प्रोसेस था हमारा। एयर फ्यूल मिक्सचर देखो, एयर फ्यूल मिक्सचर ये हमारा बीडीसी पे है, ठीक है। हम्म, यहाँ से देखें, ठीक है, ये देखो ये इनलेट वाल्व हमारा ओपन हुआ, ठीक है। अभी देखो ये पिस्टन हमारा नीचे की ओर आ रहा है, पिस्टन हमारा नीचे की ओर आ रहा है, देखो इन, इंटेक वाल्व ओपन हुआ, एयर फ्यूल मिक्सचर हमारा अंदर की ओर आ गया। अब पिस्टन यहाँ पे आ गया, ठीक है, यहाँ पे आ गया। देखो अब ये पिस्टन फिर ऊपर जाएगा, अरे यार ये तो उल्टा, इसके बाद क्या होगा हमारा, ये प्रोसेस है पहला, यहाँ पे जो पहला प्रोसेस है ये हमारा पहला प्रोसेस है, ठीक है। क्या हुआ यहाँ पे, एयर फ्यूल मिक्सचर अंदर की पिस्टन नीचे की नीचे की ओर मूव हो रहा है, ठीक है। तो हमारा ये क्या होगा, ये वाल्व ओपन हुआ, वाल्व ओपन हुआ तो हमारा फ्यूल पूरे अंदर आ गया। अब सेकंड है ये, सेकंड है हमारा ये, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होगा, पिस्टन नीचे है बीडीसी पे, बीडीसी से टीडीसी की ओर जाएगा, जो भी अंदर का एयर होगा वो क्या होगा, कॉम्प्रेस हो जाएगा, ठीक है। फिर पिस्टन देखो हमारा ऊपर की ओर पिस्टन गया, यहाँ पे जब पिस्टन एकदम टीडीसी पे पहुँच जाएगा तब स्पार्क प्लग के थ्रू क्या हो जाएगा, यहाँ पे बर्निंग चालू हो जाएगा, ओके। और नाउ फिर आपका जो एनर्जी के कारण पूरा जो फ्यूल इग्नाइट हुआ, पूरा पावर पिस्टन पे दिया, पिस्टन आपका नीचे की ओर आ गया, नीचे की ओर आया तो फिर अब क्या होगा, पिस्टन आपका ऊपर की ओर जाएगा, पिस्टन अब ऊपर की ओर जाएगा, it means exhaust valve open हुआ और आपका जो भी फ्लू गैसेस है यहाँ से बाहर चला गया, ठीक है। ओके, नेक्स्ट है हमारा working of four stroke C I engine. अब सी आई इंजन कैसे काम करता है फोर स्ट्रोक का, सारा प्रोसेस, प्रोसेस सेम है, इनटेक, कंप्रेशन, एक्सपेंशन, एग्जॉस्ट, सब कुछ सेम है। बस यहाँ पे जो कंबशन टाइम पार्ट है, यहाँ पे इंजेक्टर, ये देखो इंजेक्टर यहाँ पे टर्म एक यूज़ हो रहा है, ये है हमारा फ्यूल इंजेक्टर, ठीक है। और एक काम क्या, यहाँ पे इनलेट जो हमारा एयर आता है, यहाँ पे एयर आता है हमारा अंदर की ओर। फ्यूल क्या, फ्यूल कहाँ से आता है, ये है फ्यूल का, ठीक है, फ्यूल इंजेक्टर। हम यहाँ पे एयर, सिर्फ एयर को सक करता है। जब हमारा पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर जाता है तब हमारा एयर अंदर की ओर आता है, ठीक है। और उसके बाद फिर बीडीसी से टीडीसी की ओर जाएगा तो फिर क्या होगा, हमारे एयर को हाई प्रेशराइज करेगा और फिर जाकर हम फ्यूल को स्प्रे कराएँगे छोटे-छोटे बबल्स के टर्म में, ठीक है, छोटे-छोटे टर्म में फ्यूल को स्प्रे कराएँगे। फिर ऑटोमेटिक एयर हॉट है तो क्या होगा, बर्न होगा। बर्न होने के बाद फिर हमारा पिस्टन टीडीसी से बीडीसी की ओर आएगा, ठीक है, क्योंकि वो पूरा एनर्जी पिस्टन पर लगेगा, पिस्टन क्रैंक को रोटेट कराएगा और उससे क्रैंक शाफ्ट रोटेट होगा। नाउ अब फिर क्या होगा, रिस्टोर एनर्जी वापस हमारे पिस्टन को मिलेगा, तो पिस्टन फिर जो भी हमारा फ्लू गैसेस है अंदर ऊपर की ओर जाएगा और क्या करेगा, हमारा जो भी फ्लू गैसेस है उसको बाहर की ओर निकाल देगा, ठीक है। आगे बढ़े, अभी देखो intake process, also known as induction और सक्शन बोलते हैं जिसको। This stroke of the piston begin at top dead centre TDC से and ends at bottom dead center BDC तक। In this stroke the intake valve must be in the open position while the piston pulls the air fuel mixture into the cylinder by pro producing vacuum pressure into the cylinder through its downward motion. Compression. This stroke began at BDC or just at, uh, at the end of the suction stroke and ends at TDC. In this stroke, the piston compresses the air fuel mixture in preparation for ignition during the power stroke. Both the intake and exhaust valve are closed during this stage. Combustion, also known as power और इग्निशन. कंबशन को बोलते हैं पावर स्ट्रोक, पावर आपको मिल रहा है या इग्नाइट हो रहा है। This is the start of the second revolution of four stroke cycle. At this point the crankshaft has completed a full 360 degree revolution. एक जब हमारा कंबशन टाइम तक सक्शन हो गया, कंप्रेशन हो गया, जैसे कंबशन का टाइम आया मीन्स आपका पिस्टन, आपका जो क्रैंक है एक रा-, एक एक राउंड ले लिया, ठीक है।
While the piston uh, is at TDC, air fuel mixture is ignited by heat generated by high compression diesel engine, forcefully returning the piston to BDC. वो जो एनर्जी है वो क्या करेगा, फोर्स डालेगा हमारे पिस्टन पे, जब फ्यूल जो हमारा इग्नाइट हुआ है बीडीसी, वो बीडीसी पे पहुँच जाएगा। This stroke produces mechanical work from the engine to turn the crankshaft. And exhaust process क्या है, एग्जॉस्ट को आउटलेट भी बोलते हैं। During the exhaust stroke the piston once again return from BDC to TDC while the exhaust valve is open. This action expels the spent air fuel mixture through the exhaust valve. जो भी फ्लू गैसेस हैं वो बाहर चला जाता है इन this process, ठीक है। ये देखो एयर, यहाँ पे हमारा एयर फ्यूल भरा हुआ है, ठीक है। यहाँ पे एयर, सॉरी ओनली एयर हमारा अंदर रखी हो रहा है, ठीक है, एयर मिक्सचर। अब हमारा कंप्रेशन हुआ, ठीक है, एयर को कंप्रेस किया, हाई प्रेशर तक एयर को कंप्रेस करने के बाद हमने फ्यूल इंजेक्ट कराया, फ्यूल इंजेक्ट किया तो यहाँ पे बर्निंग हुआ, बर्निंग होने का पूरा फोर्स हमारा पिस्टन लगा, पिस्टन हमारा बीडीसी पे आ गया, ठीक है। अब क्या होगा, जैसे आपका पिस्टन बीडीसी पे आया, अब फिर ये टीडीसी, टीडीसी की ओर जाने लगेगा, टी टीडीसी की ओर जाने, जाने जैसे लगेगा एग्जॉस्ट वाल्व ओपन हो जाएगा, एग्जॉस्ट वाल्व ओपन हुआ, अब टीडीसी की ओर जाते जाते पूरा गैस बाहर निकल जाएगा। अब हमारे पिस्टन टीडीसी पे आ गया, बीडीसी की ओर आएगा, तब आपका इनलेट वाल्व ओपन हो जाएगा और एयर फ्यूल मिक्सचर, एयर आपका sorry not air fuel, it's only air अंदर की ओर आ जाएगा, ठीक है। ऐसे पूरा प्रोसेस फिर से चालू हो जाएगा, ठीक है। स्टार्ट यहाँ से है, ये, ये साइक्लिक प्रोसेस है, ऐसे साइक्लिक काम करेगा, ठीक है। I think आपको ये पूरा अच्छे से समझ में आया होगा। और ये लास्ट है थियोरेटिकल और actual PV diagram difference diagram. ये क्वेश्चन पूछ देता है एग्जाम में कि draw theoretical and actual PV diagram for diesel engine, four stroke diesel engine. तो देख लो ऐसा होता है। अब आप कोई कुछ पूछते हैं ये कर्व ऐसा क्यों बनता है, यहाँ तो एकदम ऐसे बना हुआ है, मीन्स ऐसे बना हुआ है, ठीक। यहाँ पे ये कर्व ऐसे क्यों बना हुआ है, रीज़न क्या दोगे आप? जब हमारा फ्यूल इंजेक्ट होता है, हर प्रोसेस में एक्चुअल है, हर प्रोसेस में थोड़ा टाइम लगता है। फ्यूल को आपने, एयर को आपने कंप्रेस किया हाई टेम्परेचर, फ्यूल अंदर भेजा, फ्यूल अंदर भेजा, फिर हीट ट्रांसफ़र होगा एयर मॉलिक्यूल से फ्यूल के मॉलिक्यूल में, फिर फ्यूल मॉलिक्यूल सेम फेस में आने के लिए, हेट्रोजेनस मिक्सचर है, सेम फेस में आने के लिए वेपोराइज होगा, वेपोराइज होने के बाद फिर बर्न होगा। इतना टाइम लग रहा है, यही टाइम दिखाने के लिए कर्व बनता है हमारा। बट थियोरेटिकल साइकिल में हम कहते हैं कि तुरंत हो जाता है, इसलिए ये हम ऐसा कर्व बना, ये बनता है, ठीक है। तो thank you for watching this video, like and share it.